आजमगढ़ जिले के कुख्यात ध्रुव सिंह उर्फ कुंटू सिंह के खिलाफ चल रही कार्रवाई के साथ ही गुरुवार को उसकी पत्नी समेत दो लोगों के खिलाफ जीनपुर कोतवाली में जालसाजी का मामला दर्ज किया गया है। इस मामले की जांच जिलाधिकारी के निर्देश पर जिला मुख्यालय पर स्थित सावित्री बाई फुले राजकीय पॉलिटेक्निक के प्रधानाचार्य इफ्तिखार अहमद द्वारा की गई। उनके द्वारा की गई जांच में संस्थान से संबंधित दस्तावेज में कई कागजात फर्जी पाए गए थे। देखिए आजमगढ़ से संवाददाता आदर्श श्रीवास्तव की रिपोर्ट।
ये एक पॉलिटेक्निक से जुड़ा हुआ मामला है जिसके जिसके जो जो ट्रस्ट बना है उसके अध्यक्ष उनकी पत्नी वंदना सिंह हैं और उनके ऊपर एफ I R हुई है। उसके जो पॉलिटेक्निक है उसके जो मैनेजमेंट कमेटी के जो मैनेजर हैं, प्रबंधक हैं शिव प्रकाश, उनके ऊपर एफ I R हुई है और सारा मामला पॉलिटेक्निक की जो मान्यता है उससे जुड़ा हुआ है। फर्जी प्रपत्र लगाकर उनके द्वारा मान्यता प्राप्त की गई है और इसी संबंध में मुकदमा दर्ज किया गया है। अभी दो लोगों के खिलाफ मुकदमा दर्ज हुआ, लेकिन जब ये मुकदमे की विवेचना होगी तो इसमें जो पूरी मैनेजमेंट कमेटी है वो इस इसकी मुलजिम होगी और जिन अधिकारी कर्मचारियों ने इसमें इस फर्जी जो मान्यता है उसे दिलाने में अपना सहयोग किया, फर्जी रिपोर्ट लगाई, उन वो भी इस इसमें मुलजिम बनेंगे। तो ये विवेचना चलेगी, तो इसमें काफ़ी लोग अभी आएंगे। इसके अतिरिक्त एक और आज निर्णय हुआ है जिसके जिसमें इस पॉलिटेक्निक में जिस पर ये बना हुआ है उसकी कुछ ज़मीन ग्राम समाज की थी जो आज ग्राम समाज में एक निर्णय के तहत दर्ज की गई है और उसका भी एक ऑर्डर हुआ। तो इस तरह से ये जो पॉलिटेक्निक था वो पूरी तरह से उसकी कोई मान्यता नहीं थी, मान्यता थी तो फर्जी मान्यता थी, मान्यता थी, फर्जी पत्रों के आधार पर मान्यता थी और उस पर ये कार्रवाई आज एफ I R दर्ज करने की की गई है और इसके आगे विवेचना में अन्य लोगों के खिलाफ भी कार्रवाई की जाएगी।
सर, विद्यालय में जो बच्चे पढ़ रहे थे उनके भविष्य के साथ क्या होगा, उनको कहाँ दाखिला दिया जाएगा?
देखिए, जब उसकी मान्यता ही फर्जी है तो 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 उस पॉलिटेक्निक का कोई औचित्य रह नहीं जाता। यदि उनमें से भी कुछ लोग इस तरह की अगर अपनी एफ I R दर्ज कराना चाहेंगे कि इस तरह के स्कूल में उनका एडमिशन लिया गया तो उनकी भी एफ I R दर्ज कर इसमें जो संबंधित लोग हैं, जो प्रबंध तंत्र है, उसके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी।
सर, रिप्लेस कराने के लिए कुछ जो स्टूडेंट्स हैं उनको रिप्लेस कराया जा सकता है कहीं या इस तरीके की कुछ?
देखिए, वो बात की बात है, उस पर जो भी निर्णय होगा, लेकिन ये इस तरह के फर्जी स्कूल में दाखिला लेना भी एक अपराध की श्रेणी में आता है और जिन लोगों ने ये अपराध किया है, जिन्होंने बच्चों का दाखिला स्कूल में किया, उनके खिलाफ कार्रवाई अवश्य की जाएगी।
ठीक।
दोस्ती करोगे सर इसमें?
देखिए, अभी उसकी प्रक्रिया प्रोसेस में है और उसके बारे में बाद में बताया जाएगा।
हर खबर पर होगी आपकी पकड़। सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल VidrohiANAND को और बेल आइकॉन दबाना न भूलिए।